प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को मन की बात प्रोग्राम का सोवा एपिसोड पूरा कर लिया। आज का एपिसोड टीवी चैनलों, निजी रेडियो स्टेशनों और सामुदायिक रेडियो सहित 1000 से अधिक प्लेटफॉर्म पर ब्रॉडकास्ट किया गया। इसके अलावा संयुक्त राष्ट्र के न्यूयॉर्क स्थित हेडक्वार्टर पर भी आज का एपिसोड सुना गया। प्रधानमंत्री ने कहा, 3 अक्टूबर 2014 को विजयदशमी से शुरू हुआ था यह त्यौहार हम हर महीने मनाते हैं। मन की बात कार्यक्रम नहीं, यह मेरे लिए आस्था, पूजा और व्रत है। जैसे लोग ईश्वर की पूजा करने जाते हैं तो प्रसाद की थाल लाते हैं। मन की बात ईश्वर रूपी जनता जनार्दन के चरणों में प्रसाद की थाल जैसा है। आज मन की बात का सोवा एपिसोड है। मुझे आप सबकी हजारों चिट्ठियां और संदेश मिले। कोशिश की है कि ज्यादा से ज्यादा चीजों को पढ़ पाऊं, देख पाऊं, संदेशों को समझने की कोशिश करूं। कई बार पत्र पढ़ते वक्त भावुक हो गया, भावनाओं में बह गया और संभाला। सोवे एपिसोड पर सच्चे दिल से कहता हूं कि बधाई आपने दी, पात्र आप सभी श्रोता हैं। 3 अक्टूबर 2014 को विजयदशमी के मौके पर हम सबने मिलकर विजयादशमी के दिन मन की बात की यात्रा शुरू की थी। विजयादशमी यानी बुराई पर अच्छाई की जीत का पर्व। यह एक ऐसा पर्व बन गया जो हर महीने आता है। हम इसमें सकारात्मकता और लोगों की पार्टिसिपेशन को सेलिब्रेट करते हैं। यकीन नहीं होता कि इतने साल गुजर गए, हर एपिसोड नया रहता है। देशवासियों की नई सफलताओं का विस्तार इसमें मिलता है। देश के कोने-कोने से हर आयु वर्ग के लोग जुड़े। मन की बात जिस विषय से जुड़ी वो जन आंदोलन बन गई। आप लोगों ने बना दिया। जब मैंने तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के साथ मन की बात की तो इसकी चर्चा दुनिया में हुई। मन की बात मेरे लिए दूसरों के गुणों की पूजा का मौका है। मेरे मार्गदर्शक थे लक्ष्मण राव। वो कहते थे कि हमें दूसरों के गुणों की पूजा करनी चाहिए। उनकी इस बात से मुझे प्रेरणा देती है। यह कार्यक्रम दूसरों से सीखने की प्रेरणा बन गया। इसने मुझे आपसे कभी दूर नहीं होने दिया। जब मैं गुजरात का सीएम था तब सामान्य तौर पर लोगों से मिलना जुलना हो जाता था। 2014 में दिल्ली आने के बाद मैंने पाया कि यहाँ का जीवन और काम का स्वरूप अलग है। सुरक्षा का तामझाम, समय की सीमा, सब कुछ अलग है। शुरुआती दिनों में खाली खाली सा महसूस करता था। 50 साल पहले घर इसलिए नहीं छोड़ा था कि अपने ही देशवासियों से संपर्क नहीं हो पाएगा। देशवासी सब कुछ है और उनसे कटकर नहीं रह सकता था। मन की बात ने मुझे मौका दिया। पदभार और प्रोटोकॉल व्यवस्था तक सीमित रहा। जनभाव मेरा अटूट अंग बन गया।
हर महीने मैं देशवासियों के त्याग की पराकाष्ठा देखता हूँ। मुझे लगता ही नहीं कि आपसे थोड़ा भी दूर हूँ। मन की बात कार्यक्रम नहीं, ये मेरे लिए आस्था, पूजा और व्रत है। जैसे लोग ईश्वर की पूजा करने जाते हैं तो प्रसाद की थाल लाते हैं। मन की बात ईश्वर रूपी जनता जनार्दन के चरणों में प्रसाद की थाल जैसा है। यह मेरे लिए आध्यात्मिक यात्रा बन गया है। अहम से वयम की यात्रा, यह तो मैं नहीं, तू ही संस्कार साधना।